Intel versus AMD, यार इस टाइप की कहानी बहुत चलती रहती है, क्योंकि देखा है तो Intel के थर्टीन जनरेशन प्रोसेसर भी आते हैं, AMD का 7000 सीरीज भी आ चुकी है। लेकिन बात है कि इन दोनों में से आप लोगों के लिए क्यों बेटर है, क्योंकि दोनों बहुत ही जबरदस्त काम कर रहे हैं। और सोचा कि इस video में आपको बताता हूं Intel और AMD के बीच में कंपैरिजन और क्लियर विनर। बेसिकली यहाँ पे बात किया तो हम तीन सेगमेंट में बात करने वाले हैं। अगर आप एक एंट्री लेवल बिल्कुल ही बेसिक डेस्कटॉप बनाने वाले हो और आपको थोड़ी बहुत गेमिंग करनी है, उसके लिए बेहतरीन क्या चीज रहेगी। एक मिड सेगमेंट का डेस्कटॉप computer होने वाला है उसके अंदर, एक अल्ट्रा हाई परफॉर्मेंस का डेस्कटॉप computer होने वाला है उसके अंदर, और फाइनली लैपटॉप्स के अंदर भी कौन सा प्रोसेसर आपको बेस्ट है और बेटर वैल्यू फॉर मनी निकाल के देगा, प्लस ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस देगा। देखो बात यह है तो कुछ साल पहले तक क्या था कि ryzen के आने के बाद से Intel हिल गया था और ryzen प्रोसेसर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, लेकिन पिछली दो जनरेशन में Intel ने बहुत जबरदस्त काम किया। टेन जनरेशन के बाद जब इलेवेंथ और ट्वेल्थ आई बहुत ही अच्छी अच्छे और मेजर इंप्रूवमेंट्स देखने को मिले, और थर्टीन जनरेशन में और चीजें आई। ऐसे ही बात की जाए तो अब ryzen भी काफी ज्यादा एडवांस हो गया, ऑप्टिमाइज हो गया। लेकिन बात की जाए तो दोनों ही प्रोसेसर की कीमतें काफी ज्यादा यहाँ पे जा चुकी है। अब इसी का सबसे बड़ा इंपैक्ट पड़ता है अगर किसको बजट में एक डेस्कटॉप बिल्ड करना है। देखो बजट में अगर किसी को एक बेसिक काम करना है और एक अच्छा पीसी यहाँ पे बिल्ड करना है तो आप कुछ भी कर ले, आपको Intel में वो प्रोसेसर देखने को नहीं मिल रहा है, काफी पुरानी चीज देखने को मिल रही है। जबकि ryzen में आपको कुछ बेहतरीन चीजें देखने को मिलेंगी और बजट में देखा जाए तो ryzen एक काफी सेंसिबल ऑप्शन बना देता है। इवन जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स आते हैं ryzen के जो बजट प्रोसेसर्स होते हैं उनमें, वो काफी अच्छे और बेसिक कैजुअल गेमिंग भी लोग ही करवा सकते हैं। और किसी का बजट यहाँ पे काफी ज्यादा कम है और एक अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस वाला पीसी लेना चाहता है, यहाँ पे AMD Ryzen is a perfect choice, जहां पे सस्ते सस्ते में आपको एक अच्छा प्रोडक्ट देखने को मिल सकता है जिसके अंदर आप अपने सारे कैजुअल काम कर सकते हैं और मिड हैवी वाले जो काम होते हैं वो कर सकते हैं। लेकिन जैसे ऊपर वाले सेगमेंट में खिसकते हैं कहानी में ट्विस्ट आने लगता है। AMD भी आ चुका है ryzen के साथ और यहाँ पे Intel भी आ चुका है, लेकिन फिर भी Intel का जो पल रहा है वो थोड़ा सा ज्यादा भारी है। देखो पता हूं कैसे, देखो Intel ने क्या किया कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ जनरेशन में मैसिव इंप्रूवमेंट किया और ट्वेल्थ जनरेशन के जो प्रोसेसर अभी आ रहे हैं उनके अंदर Intel का जो परफॉर्मेंस हाइब्रिड आर्किटेक्चर है वो काफी अच्छा है, जिसके अंदर क्या रहता है कि एफिशिएंट कोर्स तब काम करते हैं जो बैकग्राउंड में कैजुअल टास्क करना है जहां मल्टी थ्रेड की रिक्वायरमेंट है, और स्पेशल पी कोर्स दे रखे परफॉर्मेंस कोर जिसे मोबाइल फोन्स में दिए जाते हैं। उसी तरीके से जहां पे हाई परफॉर्मेंस की जरूरत है, इससे एफिशिएंसी काफी अच्छी आ गई है और यहाँ पे Intel वाले बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे खेल रहे हैं। और इसीलिए डेस्कटॉप प्रोसेसर अगर मिड या अपर मिड कैटेगरी का अगर किसको बिल्ड करना है, Intel के ऊपर जाना बेहतरीन एक्सपीरियंस देगा। इवन किसी को अगर हैवी काम भी करना है, मतलब गेमिंग के अलावा वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग करनी है, Intel के प्रोसेसर पर आपको एक बेहतरीन एक्सपीरियंस मिलेगा। और किसको हैवी प्रोग्रामिंग करनी है वहां पर भी Intel रिकमेंडेड है। लेकिन इसका मतलब नहीं है कि AMD को हम पूरी तरीके से नकार दें। जो काफी सारे AMD के मल्टी कोर वाले प्रोसेसर आते हैं जैसे थ्रेडरिपर वगैरह, वो अपनी अलग जगह और जहां पे किसी की रिक्वायरमेंट मल्टी थ्रेडेड वर्कलोड है बहुत सारी रेंडरिंग करनी है, बहुत सारी चीजें करनी है, तो उस केस के अंदर AMD यहाँ पे ज्यादा रिकमेंड किया जाता है। लेकिन अभी फिलहाल के हिसाब से देखा जाए करंट सिनेरियो में यहाँ पे देखा तो Intel का जो प्रोसेसर है ट्वेल्व जनरेशन वाले वो काफी आगे निकल गए हैं, थर्टींथ जनरेशन में भी इंप्रूवमेंट आया है, सेवन थाउजेंड सीरीज भी अच्छा यहाँ पे परफॉर्म किया उन्होंने। लेकिन बात की जाए तो कीमतें थोड़ी ज्यादा, तो बेसिकली यहाँ पर ये काम होता है। अगर किसी को अगर प्रॉपर गेमिंग वाला computer यहाँ पे डेवलप करना है अभी के समय और चाहता है कि फ्यूचर तक वो अच्छे तरीके से सस्टेन करे, प्लस गेम्स उसके अच्छे तरीके से चले, यहाँ पे Intel की जो ट्वेल्व जनरेशन प्रोसेसर या जो अपकमिंग थर्टीन थी है पूरी तरीके से वो से देखें तो वहाँ पे काफ़ी एक अच्छा एडवांसमेंट देखने को मिला है। बिल्कुल वो चीज़ यहाँ पे काफ़ी अच्छी है। और इसी के साथ ही बात करूं अगर मैं लैपटॉप्स में, तो लैपटॉप पे देखा जाए तो लोग कई बार Intel AMD को एप्पल के एम सीरीज से कंपेयर करते हैं। देखो एम चिप के मैं बता देता हूं क्या है। एम चिप अभी देखा जाए तो एम वन एम टू एक लैपटॉप वाली चिप यहाँ पे डेवलप करी गई थी, उसका एक परफॉर्मेंस वाला वर्जन अभी आना बाकी है जो उनके मैक प्रो में लगेगा, तो वहां पे हम डायरेक्ट इसे कंपेयर नहीं कर सकते डेस्कटॉप के अंदर। लेकिन लैपटॉप के अंदर बात करें, एम चिप के क्लोजेस्ट जो प्रोसेसर्स अभी के समय में आ रहे हैं वो आ रहे हैं Intel के। यहां पर मैंने Intel के प्रोसेसर्स को चेक किया है और उनकी परफॉर्मेंस भी अच्छी है, प्लस Intel का प्रोसेसर जिस मामले में आगे निकल रहा है एज कंपेयर टू AMD, वहां पे निकल रही है ज्यादा लंबी बैटरी लाइफ। बैटरी लाइफ के मामले में निकल रहा है, एनर्जी एफिशिएंसी के मामले में निकल रहा है, और जो Intel ईवो आता है वहां पे क्विक रिस्पॉन्सिवनेस जो रहती है ना, तो वो एक चीज है। तो मैं कहने वाला हूं कि अगर यहाँ पे किसी को अगर मैकबुक के जो एप्पल सिलिकॉन आती है उस जैसी परफॉर्मेंस जो कोई मैच कर पा रहा है वो यहाँ पे आपका Intel के जो प्रोसेसर है ट्वेल्व जनरेशन वाले वो कर रहे हैं। और यहाँ पर भी आपको देखना है जो एच सीरीज के प्रोसेसर होते हैं वो देखो एच सीरीज जो रहती है वो बेसिकली हाई परफॉर्मेंस प्रोसेसर होते हैं, चाहे हम AMD चाहे Intel की बात कर ले, और ज्यादातर ही गेमिंग में आते हैं। लेकिन इन एच सीरीज प्रोसेसर जो Intel के आ रहे हैं उनके अंदर परफॉर्मेंस के साथ साथ एफिशिएंसी, जिससे अच्छा बैटरी लाइफ भी निकल रहा है। और इसीलिए अगर आप एक बिल्कुल ही मिड सेगमेंट का एक अच्छा लैपटॉप लेना चाहते हैं, Intel का लैपटॉप देखिए, और इवन अगर आप खुद देखेंगे तो मार्केट में AMD के लैपटॉप काफी ज्यादा लिमिटेड है। देखो अगर AMD लैपटॉप किसी को लेना है, बिल्कुल ही लो बजट है, उसके लिए काफी सही चॉइस है क्योंकि बजट में अच्छा वो दे देता है। इसके साथ ही बात करें मिड रेंज में Intel का है, और गेमिंग वाले साइड में जब हम मूव ऑन करते हैं तो यहाँ पे आपको Ryzen और Intel दोनों के ऑप्शन है। एक्सट्रीम गेमिंग अगर आपको करनी है तो Intel पे जाइए, मिड करनी है तो AMD Ryzen भी एक अच्छा ऑप्शन है जहां पे आपको H series का प्रोसेसर देखने को मिलता है। एक बेनिफिट यहाँ पे AMD Ryzen के साथ ये कि उसके प्रोसेसर वाले कुछ लैपटॉप सस्ती कीमत में मिल जाते हैं। और अगर आपको AMD की 5000 सीरीज का कोई लैपटॉप देखने को मिल रहा है Ryzen series के अंदर और वो कीमत अगर फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड में है तो एक काफी एक अच्छी बाय यहाँ पे हो सकता है जहां पे आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। लेकिन देखा जाए तो ये कहानी है, और देखा जाए तो Intel AMD की रेस काफी अच्छे तरीके से चल रही है। देखो सिंपल सी बात है कि पहले Intel आ गया था सालों तक, AMD ने Ryzen के साथ जो बाउंस बैक मारा उससे AMD Ryzen कुछ समय के लिए बहुत आगे निकल गया था, लेकिन एक डेढ़ साल में Intel वाले अब थोड़ा सा और आगे निकल गए, और अभी AMD को देखना है कि AMD अब यहाँ पे किस तरीके से और आगे निकलता है। लेकिन एक फैक्ट की बात यहाँ पे बता देता हूं, अभी के समय में दोनों ही प्रोसेसर ऐसे हैं कि अगर आप इसमें से कोई भी चूज करते हैं आप गलत नहीं होने वाले, वो डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट पे। कैजुअल टास्क आपका सस्ते से सस्ता AMD processor अच्छे तरीके से निकाल देगा, कैजुअल गेमिंग भी निकाल देगा। जब हाई इंटेंसिव वर्कलोड आते हैं तब थोड़ी बहुत रिक्वायरमेंट रहती है। जैसे किसी को अगर थिन एंड लाइट में एक अच्छा लैपटॉप चाहिए तो यहाँ पे Intel वाले काफ़ी मज़ा दिला देंगे। किसी को कम रेट के अंदर एक अच्छा गेमिंग चाहिए तो AMD Ryzen के अलावा और कोई ऑप्शन देखने को मार्केट में मिलता नहीं है। किसी को हैवी गेमिंग करनी है, Intel का एक ऑप्शन आता है। तो यार ये कुछ चीज़ें हैं। और बाकायदा ये बताने की जरूरत है नहीं कि अभी भी देखा जाए तो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स की परफॉर्मेंस अभी भी AMD यहाँ पे ज़्यादा निकाल कर दे रहा है, है ना, काफ़ी कमाल की बात। तो देखा जाए तो ये एक सिंपल से कंपैरिजन था कि किस किस केसेस में कौन कौन आगे निकल रहा है। लोग मुझसे अक्सर पूछते रहते हैं कि पीसी रिलेटेड वाले वीडियोस बनाओ, तो यार आप लोग ही हमने यहाँ पे बनाया और एक पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ भी शेयर किया कि कुछ चीज़ें हमने यहाँ पे चेक करी थी तो एग्जैक्टली मार्केट में चल क्या रहा है वो आपको समझाने की कोशिश करी। लेकिन देख के काफ़ी अच्छा लगा कि Intel AMD सालों तक शांत बैठे रहे, लेकिन अब लग रहा है कि मोबाइल फोन से ज़्यादा इंटरेस्टिंग मार्केट तो यार Intel AMD का जो प्रोसेसर वाला है वो हो चुका है। बाय the way आप लोग यहाँ पे किसको प्रेफर करते हो, AMD या Intel? ये बात नीचे कमेंट में बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए लाइक करना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.